फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि टोने टोटके में नींबू और मिर्ची का इस्तेमाल क्यों होता है, इसके पीछे क्या साइंटिफिक रीज़न है, क्या एस्ट्रोलॉजी के रीज़न है, क्या इसके पीछे पौराणिक मान्यताएँ हैं, इन सब के बारे में जानेंगे। आपने कई घरों में, दुकानों में के दरवाज़ों पे नींबू मिर्ची लटकते हुए देख, देखा होगा, तो आपके मन में जिज्ञासा होती होगी आखिर ये क्यों लटकाते हैं। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि आखिर ऐसा क्यों किया जाता है। <coughs> वैसे तो हम जानते हैं कि हिंदू धर्म में जो भी मान्यताएं हैं, जो भी टोने टोटकों का इस्तेमाल होता है, उसमें कोई ना कोई साइंटिफिक रीज़न ज़रूर होता है, क्योंकि हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं, विद्वान लोग हैं, वो लोग बिना साइंस के, बिना रीज़न के कोई काम नहीं करते थे। इन सब का हमको पता नहीं है, इसलिए हम लोग इन चीज़ों में विश्वास नहीं करते हैं। लेकिन जब मैंने इसके बारे में जाना और मैंने इसका एनालिसिस किया तो मुझे लगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत यूज़फुल भी है। तो देखते हैं कि नींबू मिर्ची का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। तो इसमें इसको हम टोने टोटके में इस्तेमाल करते हैं, नज़र उतारने के लिए और बुरी नज़र से बचने के लिए। अब इसके पीछे क्या साइंटिफिक रीज़न है ये हम देख लेते हैं। हम जानते हैं कि नींबू में जो है वो कीटनाशक के गुण होते हैं। इसमें साइट साइट्रिक एसिड होता है जो कि बाहरी बैक्टीरिया को ख़त्म करने का काम करता है। अभी कोरोना काल में भी आपने देखा होगा कि नींबू का इस्तेमाल कितना ज़्यादा किया गया कि नींबू का जो रेट है वो 200 तक चला गया। बाज़ार में नींबू मिलना बंद हो गया, इतनी ज़्यादा इसकी डिमांड बढ़ गई। तो हम समझ सकते हैं कि नींबू है जो वो बहुत ही उपयोगी है, एंटीबैक्टीरियल है और वातावरण को, स्वास्थ्य को अच्छा रखता है, साफ़ सुथरा रखता है। और इसीलिए इसका इस्तेमाल कोरोना काल में भी बहुत ज़्यादा किया गया और अब भी किया जा रहा है। विटामिन सी वैसे भी एंटीबॉडीज़ हैं जो उनको बढ़ाते हैं और आपका इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, ये भी हमको पता लग गया। इसलिए हम नींबू के मिर्ची के इस्तेमाल को इग्नोर नहीं कर सकते। ये वाकई में बहुत बेनिफिशियल होता है। बस हमें पता होना चाहिए कि आखिर इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है, इसके इस्तेमाल से क्या फ़ायदे होते हैं। हम जानते हैं कि मिर्ची का स्वाद ज्वलंत होता है, मिर्ची तीखी होती है, इस कारण जो है उसको लोग ज़्यादा देर तक देखना पसंद नहीं करते। और नींबू है उसमें जो तत्व हैं वो आसपास के वातावरण को शुद्ध करते हैं।
और इसके पीछे जो पौराणिक मान्यता है वो ये है कि दुर्भाग्य की जो देवी होती है लक्ष्मी को खट्टा, तीखा, मसालेदार भोजन पसंद है। इसलिए अगर अलक्ष्मी को, कुलक्ष्मी को अपना प्रिय भोजन दिख जाता है तो वो बाहर से ही खा के चली जाती है, वो घर के अंदर प्रवेश नहीं करती है। ज्योतिष ज्योतिषीय कारण देख लेते हैं। ज्योतिषीय कारण क्या होता है? केतु हम जानते हैं खट्टा होता है और इसी तरह से जो मिर्च होती है वो उसका प्रतिनिधित्व कौन करते हैं? सेनापति मंगल। हम जानते हैं कि मंगल जो है वो देवताओं के सेनापति हैं और केतु जो है वो एक नुकीले हथियार के रूप में भी जाना जाता है ज्योतिष में। और नींबू मिर्ची अगर आप अपने घर के दरवाजे पे, अपनी संपत्ति के दरवाजे पे, दुकान पे दरवाजे पे लगा देते हैं, इसका मतलब है कि एक सेनापति को आपने दरवाजे पे रखा हुआ है जो कि आपकी शत्रुओं से, बुरी नज़र से रक्षा करेगा। तो इसका ज्योतिषीय कारण ये है। दूसरा ये है कि मंगल केतु का रूप जो है ज्योतिष में हनुमान जी का माना जाता है। तो उस रूप में अगर आप हनुमान जी को भी अपने संपत्ति के मुख्य द्वार पर स्थापित कर देते हैं, जो कि आपकी रक्षा करता है, आपकी संपत्ति की रक्षा करता है। अब देखते हैं कि क्यों होता है टोने टोटके में नींबू और मिर्ची का इस्तेमाल। इसका इस्तेमाल इसलिए होता है ताकि नकारात्मक प्रभाव को रोककर सकारात्मक प्रभाव को उत्पन्न किया जा सके। नींबू का जो खट्टा स्वाद होता है, मिर्ची का जो तीखा स्वाद होता है, वो ध्यान और एकाग्रता को बीच में ही भंग कर देता है, जिससे कि जो बुरी नज़र होती है, कोई बुरी दृष्टि होती है, वो जब आपकी संपत्ति की तरफ बढ़ती है तो वो व्यक्ति ज़्यादा देर तक उस पर बुरी नज़र डाल नहीं पाता है और अपना बुरा प्रभाव प्रभाव छोड़ नहीं पाता है और आपकी संपत्ति की रक्षा हो जाती है। दुकान और दरवाजे दुकान और घर के दरवाजे पर नींबू और मिर्च बाँध देने से जो भी नकारात्मक प्रभाव आपकी संपत्ति की तरफ बढ़ते हैं, ये प्रभाव जो है ये नींबू मिर्ची अपने अंदर ग्रहण करके उसको नष्ट कर देता है, यानी कि वो आप तक तो नहीं पहुंच पाएंगे। ठीक है। अच्छा, आपने देखा होगा बड़े बूढ़े जो है वो कहते हैं कि बड़े बुजुर्ग जो है वो कहते हैं कि सड़क पे जो नींबू मिर्ची पड़ा होता है उस पर पैर नहीं रखना चाहिए। इसके पीछे भी एक रीज़न होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि नींबू और मिर्ची का इस्तेमाल होता है नकारात्मक प्रभाव को रोकने के लिए, उसको दूर करने के लिए। तो जब वो नकारात्मक प्रभाव जब वो व्यक्ति जिसने नींबू और मिर्ची का इस्तेमाल अपने घर और दुकान पे किया होता है, जब वो उसको निकाल के फेंकता है सड़क पे, तो उसके अंदर वो नकारात्मक प्रभाव होता है और जिस व्यक्ति का उस पर पैर पड़ जाता है वो नकारात्मक प्रभाव उसको ग्रहण कर लेता है, जिससे कि उसकी ज़िंदगी में कष्ट का दौर शुरू हो जाता है। तो इसलिए जो है सड़क पर पड़े नींबू मिर्ची पे पैर नहीं रखना चाहिए। और जो व्यक्ति उसको फेंकता है तो अगर नींबू मिर्ची पे जितना ज़्यादा कुचला जाएगा उतना ज़्यादा उसका नेगेटिव असर ख़त्म हो जाएगा, उस व्यक्ति से उसका जो नेगेटिव प्रभाव है उसका ख़त्म होता जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि सड़क पे जो नींबू मिर्ची पड़ा होता है उसे पैर नहीं रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी नींबू और मिर्ची के जानकारी, जिसे हम काफ़ी उपयोग में लाते हैं, डेली उपयोग में लाते हैं, नज़र उतारने के लिए, टोना-टोटके के लिए के लिए बुरी नज़र से बचने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिल जाए।